हाय फ्रेंड्स, चलिए आज एक मज़ेदार रेसिपी बनाते हैं जो मुंबई की जान है और मुंबई के नाम से इसे हम जानते हैं। तो आज हम बनाएंगे Mumbai street style pav bhaji. बिल्कुल स्ट्रीट के स्टाइल में ही बनाएंगे। ये बच्चों को, बड़ों को, सभी को पसंद होती है और हमें इसे घर पर कैसे बनाना है स्ट्रीट स्टाइल में वो देखेंगे। तो यहाँ पे मैंने मटर, फ्लावर, गाजर ले ली है और इसे मैं प्रेशर कुक करूँगी। आप चाहें तो इसमें दो उबले आलू भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाले हैं। अब यहाँ थोड़ी पत्ता गोभी डाल दी और नमक डाला है। थोड़ा पानी डाल के हम इस कुकर को बंद कर देंगे और इसकी तीन विसल ले लेंगे, जिससे कि ये सारे बहुत अच्छे से गल जाएंगे। अब स्ट्रीट स्टाइल बनाने के लिए हम यहाँ पे मिर्ची और लहसुन, अदरक और थोड़ी सी लाल कश्मीरी मिर्च डाल के इसे कूट लेंगे इस तरीके से। जो स्ट्रीट पर बेचते हैं उनके पास मिक्सर वगैरह नहीं होते हैं, वो इसी तरीके से कूट के बनाते हैं। तो इस तरीके से बनाने से pavbhaji का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। अब थोड़ा घी डालेंगे और थोड़ा सा butter डालेंगे एक कढ़ाई में। आप चाहें तो टोटल butter यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो हमने मिर्ची लहसुन की पेस्ट बनाई थी कूट कर, वो डाल देंगे और इसे अच्छे से पकाएंगे जब तक कि इसका कलर रिलीज़ नहीं हो जाता है। अब फाइनली चॉप किया हुआ दो प्याज डाल देंगे इसके अंदर। बहुत फाइन चॉप करें। आगे हमें इन सबको मैश करना है तो बहुत इजीली मैश हो जाता है अगर आप फाइन चॉप करते हैं तो। अब यहाँ मैंने एक कैप्सिकम चॉप की हुई ले ली है, इसे भी फाइनली चॉप किया है और इसे हम चलाएंगे, इसे दो मिनट तक कुक होने देंगे। अब यहाँ मैं भोज मसाले का काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पे दो टीस्पून के जितना मैं मिर्च पाउडर डाल दूँगी। इसी के साथ pavbhaji masala भी यूज़ कर रही हूँ भोज मसाले का। दो टीस्पून के जितना pavbhaji masala डाल देंगे और इसको ख़रीदने का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप कूपन कोड डाल के इसे बाय कर सकते हैं। अब यहाँ थोड़ा हम धनिया पाउडर डालेंगे। हम इसमें हल्दी पाउडर नहीं डालेंगे क्योंकि उससे bhaji का कलर रेड नहीं आएगा। तो इसे बहुत अच्छे से कुक करें। देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है। अब यहाँ फाइनली चॉप किए हुए आठ से दस टमाटर डाल दूँगी। यहाँ पे मैंने बीज नहीं निकाले हैं टमाटर के, इसे बीज के सहित ही आपको चॉप करना है और जो इसमें पानी रहेगा वो भी इसी में डाल देना है। अब टमाटर डाले हैं तो इसके साथ ही हम नमक डाल देंगे, जिससे कि ये टमाटर बहुत जल्दी गल जाएंगे। ये एक टिप है, जब भी आप टमाटर को जल्दी कुक करना चाहें तो उसमें नमक डाल दें। अब ढक्कन लगाकर पाँच सात मिनट इसे हम छोड़ देंगे स्लो आंच के ऊपर। तो ये देखिए टमाटर गल गए हैं।
तो इसे हम Pav bhaji मैशर से इस तरीके से मैश कर देंगे। बहुत अच्छे से मैश कीजिएगा इसे, क्योंकि street style pav bhaji होती है उसमें टमाटर बहुत अच्छे से मैश हुए ले रहते हैं। अब हमारा कुकर भी ठंडा हो गया है, प्रेशर रिलीज़ करके हम ये मटर, cauliflower वगैरह जो है इसको भी बहुत अच्छे से मैश कर देंगे। गाजर आप चाहे तो इसके अंदर बीटरूट भी ऐड कर सकते हैं। बीटरूट और आलू दोनों ऐड करने हैं, मैंने इसमें नहीं किए हैं। अब हम इसे मिक्स कर देंगे। अगर आप डाइट पर हैं तो इसी तरीके से बनाएं। तो यहाँ पे ये अच्छे से मिक्स कर देंगे तो ये देखिए कितनी गाढ़ी हो गई है। तो यहाँ पे फिर से हम इसे स्लो आंच के ऊपर होने देंगे। गाढ़ी पतली आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। जनरली जो Pav bhaji स्ट्रीट पर मिलती है वो एकदम गाढ़ी होती है। अब यहाँ पे मैं धनिया डाल दूँगी फ्रेश कटा हुआ, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो खूब सारा धनिया डाल दे इसके अंदर और इसी के साथ ऊपर थोड़ा सा हम butter भी डालेंगे। Butter आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग ज़्यादा या कम डाल सकते हैं, नहीं डालेंगे स्किप करेंगे तो भी चलेगा, पर डालने से उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इसको हम मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये Pav bhaji स्ट्रीट स्टाइल बनाने के लिए आप इसे थोड़ी सी Spicy रखें तो आपको खाने में बहुत मज़ा आएगा। जो जनरली street style pav bhaji होती है वो तीखी होती है और इस तरीके से गाढ़ी होती है। तो ये बनाना बहुत आसान है। हम आगे masala pav kaise banate hain वो भी देखेंगे, तो वीडियो को आप एंड तक देखिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। जब Pav bhaji वेंडर्स के पास Pav bhaji पूरी हो जाती है तो वो masala pav कैसे बनाते हैं, जो तवे में bhaji बच जाती है उससे, वो आज हम देखेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा मैं butter भी डाल दूँगी। तो ये देखिए एकदम अच्छी गाढ़ी हो गई है। तो अब masala pav बनाते हैं। तो उसके लिए पैन में हम थोड़ा सा butter डाल देंगे और इसी के साथ हम इसके अंदर फाइनली चॉप किया हुआ प्याज डालेंगे। जनरली ये masala pav जिसमें Pav bhaji बनती है उसी में बनाया जाता है, पर यहाँ मैं आपको पैन में बता रही हूँ। अब भोज मसाले का pavbhaji masala मैं डाल दूँगी और इसे हम अच्छे से चलाएंगे। और अब इसके अंदर थोड़ी सी लाल मिर्च डाल देंगे और अब यहाँ पे थोड़ी सी हम bhaji डालेंगे, क्योंकि कढ़ाई में हमारे पास bhaji बनी हुई है तो उसी में से थोड़ी सी bhaji लेके हमें इसमें डाल देनी है और इसे अच्छे से चलाएं। अब यहाँ पे प्याज जो है वो थोड़े क्रंची रहने चाहिए, बिल्कुल कुक नहीं होने चाहिए। अब थोड़ा धनिया डालेंगे इसके अंदर और थोड़ा सा नींबू निचोड़ देंगे। और अब इसके ऊपर हम पाव को रखेंगे। तो पाव को आप थोड़ा सा butter लगा लें और फिर इसके ऊपर इस तरीके से रख लें। तो जनरली जो Pav bhaji वेंडर्स होते हैं वो इस तरीके से पाव सर्व करते हैं। अब यहाँ पे ऊपर थोड़ा butter मैं और लगा दूँगी।
और फिर हम इसे पलटेंगे। तो ये देखिए सारा मसाला इसके ऊपर चिपक गया है। तो इसको पाव को मैं फोल्ड करके जो बाकी का मसाला है पैन में वो भी इसके ऊपर लगा दूंगी। अगर कभी आपको bhaji बच गई है और इस तरीके से पाव भी बच गए हैं तो इस तरीके से आप बना सकते हैं मसाला पाव। अब यहाँ हम pav bhaji सर्व करेंगे तो bhaji के साथ मसाला पाव, प्याज, नींबू डाल के सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स बहुत अच्छा वीडियो है, आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब बटन के पास ही बेल आइकन का बटन है, उसे क्लिक करें ताकि मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको तुरंत ही मिले। मिलती हूँ ऐसी हेल्दी न्यू रेसिपीज़ के साथ।